Kanyadan kavita में कवि कहता है कि माँ ने अपना जीवन दुखों में भोगा था, यानी वो काफ़ी दुख में रही थी, उसने बहुत सारे ज़िंदगी में दुख सहे थे और उसे अपनी लड़की का अब विवाह करना है और कन्यादान के समय वह उसे समझाना चाहती है, उसे जानकारी देना चाहती है, क्योंकि उसकी बेटी जो है उसके लिए अंतिम संपत्ति है। अंतिम संपत्ति क्या होती है? अंतिम पूंजी जो होती है वह अंतिम संपत्ति कही जाती है, या अंतिम धन है उसका जीवन का। उसकी बेटी उसके जीवन में सर्वस्व है, जो भी है उसकी बेटी ही है उसके लिए। जीवन के सारे सुख दुख वह अपनी बेटी के साथ ही तो बांटती थी। जब बेटी की शादी हो रही है तो वह काफ़ी समझदार नहीं है, क्योंकि उसने अभी दुनिया को नहीं समझा था और बेटी बहुत भोली भाली है, सीधी साधी सी है। उसे दुख तो पता है, महसूस तो वह दुखों को करती है, लेकिन अभी दुखों को उसे समझना नहीं आता है, पढ़ना नहीं आता है। और यह देख करके उसकी माँ को लगता है कि जैसे वह धुंधले प्रकाश में जीवन को पढ़ना चाहती है, उसके अर्थ को समझना चाहती है। ऐसा माँ इसलिए सोच रही है क्योंकि बेटी अभी चालाक नहीं हुई है। यहाँ पर माँ बेटी को परंपरा से हटकर शिक्षा देती है और वह कहती है कि जो दुख उसने सहे हैं वह उसकी बेटी को ना सहने पड़े। माँ के जीवन में अब बेटी का विवाह हो रहा है तो वह कोरी भावुक नहीं है, बल्कि यहाँ पर उसे शिक्षा दे रही है, प्रामाणिक शिक्षा उसे दे रही है। माँ के दुख जो हैं वो प्रामाणिक हैं क्योंकि उसने अपने जीवन में उनको सहा है और बेटी उसकी अंतिम पूंजी है क्योंकि वह अपना हर सुख दुख उसके साथ बांटा करती थी और बेटी उसके सबसे निकट की साथी है, उसकी दोस्त है। लड़की का दान से यहाँ मतलब यह है कि लड़की का विवाह हो रहा है और युगों से जो परंपरा चली आ रही है वह है कन्यादान की परंपरा। लड़की यहाँ पर सीधी सादी है, इसलिए माँ को चिंता हो रही है और अपनी लड़की को कहती है कि पानी में झांक कर अपने चेहरे की सुंदरता की ओर मत देखना, उसे मत निहारना, क्योंकि सुंदरता और बनाव श्रृंगार की ओर ध्यान देना ही तुम्हारा जीवन नहीं है, बल्कि जीवन की गहराई को समझना। जो पानी परछाई दिखाता है, सुंदरता के प्रति तुम्हें आकर्षित करता है, वह डूबकर मृत्यु का कारण भी बन सकता है। और हमेशा सावधान रहना, सचेत रहना, क्योंकि आग केवल रोटियां सेकने के लिए नहीं होती है। आग केवल रोटियां सेकने के लिए होती है, जलकर मरने के लिए नहीं होती है, इसलिए उसका शिकार मत बनना।
आग का शिकार मत बनना, तुम्हें तरह तरह के गहने दे करके भ्रम में डाला जाएगा और उस भ्रम में मत उलझना, क्योंकि गहने और वस्त्र केवल धोखा है। लड़की को समझाते हुए कहती है कि तुम लड़की बने रहना, लेकिन कभी भी लड़की की तरह दिखाई मत देना। हमेशा सचेत बने रहना, समाज में व्याप्त परिवर्तन इनको हमेशा समझ कर रहना, क्योंकि यह संसार निर्मम है, इसमें दया भाव नहीं है, तो समाज को समझ करके रहना। रस की बात करें तो कविता में शांत रस का प्रयोग किया गया है, विरोधाभास और उपमा अलंकार का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। लड़की होना से यहाँ पर तात्पर्य है भोलापन, सरलता, कोमलता आदि भावों को बना करके रखना। माँ सोचती है कि वह ससुराल वालों से झूठी प्रशंसा को पा करके शोषण का शिकार ना बन जाए, इसलिए अपनी सुंदरता की प्रशंसा सुन करके झूठ का शिकार ना बन जाए। तो इस कविता में उसकी माँ उसे सलाह दे रही है कि समाज में किस प्रकार से वह अच्छा निर्वाह कर सकती है, अपना अच्छा जीवन यापन कर सकती है।